नमस्कार, मेरा नाम हेमंत और आप देख रहे हैं the Newswala network. चौंतीस साल से चली आ रही Education Policy को सरकार ने बदल दिया है। मेजर जो क्रिटिसिज्म थे सरकार ने एड्रेस किया और एक नया रेवोल्यूशन Education Policy के अंदर लेके आई है। टेंथ के बाद जो थ्री फिटेड सिस्टम था उसको सरकार ने बदल दिया है। जैसे आपको साइंस पढ़नी है, कॉमर्स और आर्ट्स, इन तीनों को बदलकर जैसे मान लीजिए आपको फिजिक्स पढ़नी है तो फिजिक्स के साथ आपका इंटरेस्ट है पॉलिटिकल साइंस में या फिर इकोनॉमिक्स में, तो सरकार ने फ्लेक्सिबिलिटी दी है कि आप इन सब्जेक्ट्स को भी आप अपने सब्जेक्ट्स के साथ पढ़ सकते हो। जो पुराना सिस्टम था टेन प्लस टू का, उसको बदलकर five plus three plus three plus four में बदल दिया गया है। तीन स्टेजेस में बांटा गया है। पहली स्टेज प्रिपेरेटरी स्टेज कहा गया है, जिसमें बच्चों को डॉक्यूमेंट्री स्टेज बेस्ड एक्टिविटीज़ कराई जाएंगी। दूसरी स्टेज मिडिल स्टेज होगी सिक्स टू एट, जिसमें बच्चों को वोकेशनल ट्रेनिंग दी जाएगी और टेन डेज़ का प्रो, बैगलेस प्रोग्राम भी सरकार, स्कूल को कहा गया है कराने के लिए, जिसमें वोकेशनल ट्रेनिंग दी जाएगी, जैसे इलेक्ट्रीशियन वर्क, कारपेंट्री और अन्य तरह के वर्क। क्योंकि अगर बात करें जर्मनी से और इंडिया के EducationSystem में, तो वहाँ पे ये, यहाँ पे ये जो अ, काम है इलेक्ट्रीशियन, वेल्डिंग और ये सब चीज़ों का नीचे तबके का माना जाता है, लेकिन जर्मनी में ये काम है, उनको भी उतनी ही रेस्पेक्ट मिलती है जितनी दूसरों को। तो ये माइंडसेट चेंज करने के लिए सरकार ने इस मान्यता दी है। तीसरा जो स्टेज होगा nine to twelfth multi disciplinary activities का, यानी कि आप अपने सब्जेक्ट के साथ कोई और सब्जेक्ट्स भी पढ़ सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण जो, अ, सरकार, अ, सरकार ने किया है, जैसे बात होती थी कि जीडीपी का बहुत सारा, अ, बहुत सारा, अ, प्रतिशत इस पर खर्च होना चाहिए, लेकिन, अ, अभी सरकार ने क्या किया कि छः प्रतिशत हिस्सा जीडीपी का सरकार एजुकेशन पर खर्च करेगी। ये पहले थ्री, अ, तीन परसेंट था, जो कि बहुत बड़ा रिफॉर्म है। महत्वपूर्ण रिफॉर्म जो सरकार ने किया है, जो टीचर असेसमेंट प्रोग्राम हुआ करता था, अब बच्चे क्या करेंगे, अपने आप को सेल्फ इवेल्युएट करेंगे। वो सेल्फ इवेल्युएट करके बताएंगे कि वो कितना अच्छा, अ, परफॉर्म कर रहे हैं या फिर किस तरीके से अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं। ट्वेल्थ के बाद multiple free exit entry programme है, जिसमें अगर आप पहले साल ड्रॉप आउट कर जाते हैं, मान लीजिए आप इंजीनियर चार साल का कोई कोर्स कर रहे हैं, मान लीजिए पहले साल आप ड्रॉप आउट कर जाते हैं तो आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। दूसरे साल में अगर आप ड्रॉप आउट करते हैं तो आपको डिप्लोमा मिलेगा दो साल का। तीसरे साल अगर आप ड्रॉप आउट करते हैं तो आपको बैचलर डिग्री मिलेगी, और चौथे साल अगर आप ड्रॉप आउट करते हैं तो बैचलर रिसर्च डिग्री आपको मिलेगी। ये बहुत ही महत्वपूर्ण सरकार ने किया है, अ, फ्लेक्सिबिलिटी सरकार ने दी है EducationSystem के अंदर। महत्वपूर्ण सरकार ने ये किया है कि जो फॉरेन, अ, हंड्रेड फॉरेन इंस्टीट्यूट हैं उनको परमिट किया है कि आइए और इंडिया में अपने कैंपसेस इस्टेब्लिश कीजिए, उससे और हमारे EducationSystem को बढ़ावा मिलेगा और इससे कल्चरल एक्टिविटीज़ भी एक्सचेंजेस होंगी। ये एक महत्वपूर्ण जानकारी थी EducationSystem को लेके। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और ये वीडियो अगर आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, फॉलो करें और शेयर करें, और यूट्यूब पर ते-, देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।